22 जनवरी 2024 भगवान राम के मंदिर का उद्घाटन मतलब नेपाल के दामाद के नए घर का प्रवेश, गृह प्रवेश। जनकपुरी नेपाल के लोगों का भार, जो दामाद के गृह प्रवेश में लड़की दामाद को उपहार स्वरूप दिया जाता है, लेकर अयोध्या आना और यहाँ आकर मंदिर के ट्रस्टी को वो भेंट देना, यही दिखाता है ना कि नेपाल और भारत के संबंध कितने पुराने और घरेलू हैं। नेपाल, हमारा पड़ोसी देश, जो कभी किसी देश का गुलाम नहीं रहा, एक ऐसा देश जिससे हमारा सदियों से रोटी और बेटी का रिश्ता रहा है और कभी भी वहाँ के लोगों को यहाँ या फिर भारत के लोगों को वहाँ जाने में कभी किसी रोक टोक का सामना नहीं करना पड़ा था। लेकिन पिछले कुछ सालों से भारत और नेपाल के संबंधों में कुछ खटास आ गई है। रिश्तों की गर्माहट कुछ कम क्यों महसूस होने लगी? क्यों नेपाल के लोग हम हिंदुस्तानियों से नफरत करने लगे? क्या ये सब अचानक से हुआ था या फिर पहले से ही नेपालियों के मन में कुछ चल रहा था? चलिए आज नेपाल के साथ अपने संबंधों के साथ ही साथ नेपाल और भारत के इतिहास के कुछ किस्से सरल भाषा में और नेपाल के साथ रिश्तों की करंट सिचुएशन, इन सब के बारे में बात करते हैं। नेपाल और भारत का सांस्कृतिक कल्चर और बैकग्राउंड एक होने की वजह से शायद हम दो पड़ोसी देश एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल फील करते रहे हैं। क्या ये वास्तव में है भी या बस एक दिखावा है? कंफ्यूज हो गए ना आप? आप लोग भी सोच रहे होंगे, क्या ऐसा भी हो सकता है? नेपाल और हम लोग तो हमेशा से मित्र रहे हैं। क्या नेपाल और भारत के संबंध वास्तव में एक दिखावा भी हो सकता है? भारत और नेपाल को पूरी दुनिया में सबसे करीबी नेबर कहा जाता है। नेपाली मीडिया जब तक तंज कसते हुए कहती भी है कि हम लैंड लॉक कंट्री नहीं, हम इंडिया लॉक कंट्री हैं। दोनों देशों के आर्मी चीफ्स को एक दूसरे के देश में हॉनरेबल जनरल की तरह सम्मान मिलता है। यहाँ तक कि हमारी मिलिट्री में नेपाल के बत्तीस हजार जवान गोरखा रेजिमेंट में तैनात हैं। नेपाल की मिलिट्री भारत की मिलिट्री के साथ मिलकर प्रैक्टिस एक साथ करती हैं। नेपाल में जब कोई भी नेचुरल डिजास्टर आता है या किसी भी तरह की कोई दिक्कत आने पर भारत सबसे पहले नेपाल के साथ खड़ा होता है। यहाँ तक कि नेपाल की ग्रोथ के लिए करोड़ों रुपए की ग्रांट भी देता है। नेपाल के अंदर जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो इंडिया के थ्रू होती है और 80 परसेंट का इम्पोर्ट भारत से ही होता है। ये सारी बातें भारत और नेपाल की मिलिट्री और इकोनॉमिक रिलेशन शो करती हैं। यहाँ तक तो सब अच्छा है, देखकर लग रहा है जब इतना ही दोनों देशों में प्यार है, इतनी डिपेंडेंसी है, तो फिर दिक्कत कहाँ है? दरअसल दिक्कत छुपी हुई है इतिहास में, दिक्कत हुई है बिहेवियर में, जो नेपाल को लगता है कि इंडिया हमेशा नेपाल को छोटे भाई की तरह ट्रीट करता है। नेपाल में जब कोई बच्चा बड़ा हो रहा होता है तो अपने आसपास पड़ोसी सोसाइटी में ऐसी कहानियां सुनते हुए बड़ा होता है जिसमें भारत को कहीं ना कहीं एज ए विलन शो किया जाता है। इससे हर नेपाली के मन में ऊपरी तौर पर तो हम भारतीयों के लिए दिखावा रहता है, पर वो अंदर ही अंदर हम इंडियंस से हेट करता है। मैं जब ये सारी भारत नेपाल के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रहा था, तब मैंने इसी टॉपिक से रिलेटेड एक वीडियो देखा कि नेपाल के काठमांडू में 2013 में भारत अफगानिस्तान के बीच फुटबॉल मैच खेला जा रहा था और नेपाली पीपुल अफगान टीम को चीयर अप कर रहे थे और इंडियंस को बुली। और इससे भी बड़ी बात यह है कि उनका कहना था कि वो हर उस देश को फेवर करेंगे जो भारत के अगेंस्ट होगा, फिर चाहे वो पाकिस्तानी क्यों ना हो। सरप्राइजिंग है ना?
सरप्राइजिंग है, पर सच है। कंडीशन इतनी बस्ट हो रही है कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर या हमारे पीएम अगर कभी बातों बातों में किसी स्पीच के दौरान अगर गौतम बुद्ध को अपना बोल देते हैं तो सारा नेपाल, यहाँ तक कि नेपाल की फॉरेन मिनिस्ट्री तक विरोध दर्ज कराने लगती है। नेपाल के इंटरनल मैटर में न जाकर चलिए हम बात करते हैं कि नेपाल और नेपालियों में भारत के लिए ऐसा क्या है, किस वजह से वे हमसे हेट करते हैं और ये हेट का कारण कितना जायज़ है। शुरुआत करते हैं सुगौली की संधि से। गोरखाओं ने अपनी विस्तारवादी नीति के चलते सन 1790 में सबसे पहले अल्मोड़ा पर कब्जा करके कुमायूं पर कब्जा किया। गढ़वाल भी 1804 में गोरखाओं ने जीत लिया। बाद में गोरखाओं ने शिमला से लेकर सिक्किम और बंगाल तक अपने राज्य का विस्तार किया। करीब 200 साल पहले नेपाल कुछ इस तरह से दिखता था। ईस्ट इंडिया कंपनी का दबदबा जब इंडिया में बढ़ने लगा तो अपने बिज़नेस को फैलाने के उद्देश्य से कंपनी ने तिब्बत के साथ ट्रेड करने की सोची। तिब्बत में वैसे कुछ ट्रेड करने लायक खास तो था नहीं, सिवाय पश्मीना के। पश्मीना एक खास तरह की बकरी, जिसे चांगपा कहते हैं, से प्राप्त होती थी। ये ऊन महीन होने के साथ साथ मज़बूत और गर्म थी। ये इंसानी बाल से दस गुना महीन होती है। इसी पश्मीना के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी तिब्बत से ट्रेड करना चाहती थी, जिसके लिए कंपनी ने नेपाल से बात करी, पर नेपाल इस बात को तैयार नहीं था। तिब्बत से कंपनी को नेपाल मार्ग से ही ट्रेड करना था। क्योंकि नेपाल ने अपने राज्य का विस्तार जम्मू कश्मीर से लेकर सिक्किम तक कर रखा था, इसलिए तिब्बत से ट्रेड करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी को नेपाल मार्ग से ही तिब्बत जाना था। इसके लिए कंपनी ने जब नेपाल से बात करी तो नेपाल ने इस चीज़ के लिए बिल्कुल मना कर दिया। इसी से खफा होकर ईस्ट इंडिया कंपनी ने नेपाल के ऊपर आक्रमण कर दिया और एक युद्ध की शुरुआत करी, जो नवंबर 1814 से शुरू होकर 4 मार्च 1816 तक चला। इस युद्ध को एंग्लो Nepalis वार कहते हैं, जिसे गोरखा वार भी कहा जाता है। इसी युद्ध के बीच में 1815 में ब्रिटिश जनरल ऑक्टरलोनी ने काली नदी के पश्चिम के हिस्से गढ़वाल और कुमायूं से नेपालियों को बेदखल कर दिया और उनके 12 साल के कब्जे को समाप्त कर दिया, जो अपनी क्रूरता और दमन के लिए जाना जाता है। इस संधि के बाद से काली नदी के पूर्व के हिस्से से नेपाल का क्षेत्र शुरू होता है। दो साल के वार के बाद ब्रिटेन गोरखाओं पर भारी पड़ने लगा। फाइनली युद्ध में ट्रीटी ऑफ़ सुगौली या सुगौली की संधि पर युद्ध रुका। पर इसके फलस्वरूप नेपाल ने अपनी वन थर्ड टेरिटरी, जिसमें सिक्किम, कुमायूं, गढ़वाल और तराई रीजन था, ब्रिटिश के हाथों गंवा दिया। और इसी संधि के बाद जो नेपाल का जन्म हुआ, वो वैसा ही है जैसा हम आज देखते हैं। भारत और नेपाल के बीच में जो सीमा विवाद है, उसकी शुरुआत इसी संधि के बाद से हुई। सुगौली की संधि के फलस्वरूप नेपाल को जो अपने पश्चिमी हिस्से थे, जो शारदा नदी के पश्चिम में थे, उनसे अपना अधिकार छोड़ना पड़ा था और संधि के अनुसार काली नदी को बॉर्डर बना दिया गया था, जिसमें नदी के पूर्वी इलाके से नेपाल का एरिया शुरू हो जाता है। अब ये नदी ही भारत और नेपाल का बॉर्डर है। अब असल विवाद की जड़ ये काली नदी या शारदा नदी का उद्गम स्थल है। भारत काली नदी का उद्गम स्थल काला पानी मानता है और कहता है कि इस जगह का नाम काला पानी काली नदी के उद्गम की वजह से पड़ा। पर नेपाल काली नदी या शारदा नदी का उद्गम कुथी यांगती नदी को मानता है, जो शारदा नदी की प्रमुख जलधाराओं में से एक है, जिसका उद्गम लिम्पियाधुरा को मानता है और अपना क्षेत्र वहां तक दिखाता है। मई 2020 में नेपाल ने पहली बार अपने नक्शे में लिम्पियाधुरा सहित कुमाऊं का कुथी वैली तक का 400 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया नक्शे में दिखाया और नेपाल संसद ने सर्वसम्मति से इसे मंजूरी दे दी।
मैत्रीपूर्ण रहे हैं, लेकिन जिस तरह से मौजूदा सरकार है उस।
गुंजी में ये दोनों नदी की धाराएँ आपस में मिलकर काली नदी या शारदा नदी का निर्माण करती हैं। इसके अलावा नेपाल के अंदर जो राजनीतिक उथल-पुथल और अनसर्टेनिटी जो सालों तक चलती रही, इसमें भारत का भी एक महत्वपूर्ण हस्तक्षेप रहा था। इस कारण नेपाल के लोग भारत के लोगों से कहते हैं, ये हमारा देश है, हम यहाँ पर शांति से रहना चाहते हैं, किसी भी बाहरी व्यक्ति या बाहरी देश का इंटरफेयर हम अपने देश में बर्दाश्त नहीं करेंगे।
डेमोक्रेसी आज़ादी पंडित नेहरू ने नेपाल को बहुत क्रिटिसाइज।
और नेपाल की भीतरी राजनीति की वजह से इंडिया और नेपाल की राजनीति में भी उथल-पुथल, अप एंड डाउन हमेशा चलते रहे। अब बात लेटेस्ट समय की करते हैं। सन 2015 में मोदी जी चीन की यात्रा पर जाते हैं और दोनों देशों में ट्रेड की शुरुआत करने की बात कहते हैं। भारत और चीन में ये ट्रेड तीन जगह से प्रस्तावित होता है, जिसमें सबसे पहली जगह नाथुला जो सिक्किम में मौजूद है, दूसरा शिपकीला जो हिमाचल प्रदेश में मौजूद है और तीसरा लिपुलेख जो उत्तराखंड में मौजूद है। और लिपुलेख ऐसी जगह है जिसे नेपाल अपनी टेरिटरी मानता है। प्रेजेंट टाइम में जो लिपुलेख है वो इंडिया के उत्तराखंड राज्य में मौजूद है। लिपुलेख वाले रास्ते से ट्रेड की बात सुनकर नेपाल ने चीन और भारत दोनों देशों में अपना विरोध दर्ज करवाया और उनसे ये कहा कि लिपुलेख जो है वो एक विवादास्पद टेरिटरी है और नेपाल की है। नेपाल के लोगों की हेट का जो रिसेंट इशू है उसमें एक मधेसी कंटेंट भी आता है। नेपाल के मधेसी लोग हम भारत के लोगों की तरह दिखते हैं, मतलब इनका जो ट्रेडिशन और बोलचाल है वो हम लोगों जैसा है। इनके जो क्लोज्ड है वो बिहारी और ईस्टर्न यूपी वाली जनता है। ये एथनिकली पहाड़ी लोगों से अलग दिखते हैं तो इनके अच्छे रिश्ते इंडिया के साथ दिखते हैं। जो संविधान 2015 में नेपाल आया था इसमें मधेसी लोगों को उतने अधिकार नहीं दिए गए थे जितने पहाड़ियों को।
हम लोग का मजबूरी है कि हम लोग आंदोलन में हैं।
इस वजह से मधेसी लोग अपने अधिकारों के लिए प्रोटेस्ट करने लगे।
हमारे बात वो लोग नहीं सुनते हैं। हम लोग कोई क्या मांग रहे हैं? समान अधिकार का बात कर रहे हैं।
भारत ने।
For weeks they've been waiting in Sunauli on the Indian side of the border with Nepal.
हालांकि ये बात बाद में गलत साबित हुई, लेकिन प्रोटेस्ट तो शुरू हो चुका था। अब जो ट्रक्स भारत की ओर से ट्रेड के लिए नेपाल जाते हैं वो तराई रीजन होके जाते थे और मधेसी लोग तराई रीजन में ही रहते हैं और वहीं पर ही इनका प्रोटेस्ट चल रहा था।
Despite the long delays, the truck drivers protesting against Nepal's new constitution, which they say fails to represent them properly.
ऐसे में भारत सरकार ने ट्रक्स की सेफ्टी के लिए और साथ-साथ थोड़ा विरोध दिखाने के लिए भी ट्रक्स को रोक लिया।
Import of fuel and food from India.
इसे ब्लॉकेड कहा गया।
They remain stuck on the border, causing chaos for many on both sides.
नेपाल में इस घटना से जस्ट पहले एक बड़ा भूकंप आया था।
The shortage of supplies, especially petrol and diesel, is becoming acute.
ऐसे में ब्लॉकेड से नेपाल में गैस और अन्य चीज़ों की किल्लत हो गई और नेपाल ने भारत पर इल्ज़ाम लगाया कि ओली की गवर्नमेंट का चाइना की क्लोजनेस देखकर भारत ने ऐसा किया है। नेपाल कहता है कि हमने भारत के फ्यूल ट्रांसफर रोक दिए, इस वजह से नेपाल को बहुत इकोनॉमिक लॉस हुआ। उसी समय नेपाल को हमने बचा खुचा भी खो दिया। इधर नेपाल में पेट्रोलियम की क्राइसिस हुई, उधर नेपाल के पीएम केपी शर्मा ओली गवर्नमेंट ने ठीक उसी समय हाथों हाथ चाइना के साथ पेट्रोलियम सप्लाई एग्रीमेंट साइन कर लिया और चीन ने नेपाल को फ्यूल सप्लाई किया जो भारत की तरफ से बंद हो गया था। ओली ने इस इंसिडेंस को एंटी इंडिया हेट फैलाने में बहुत अच्छे से यूज किया और इसे नेपाल में अपनी पावर बढ़ाने में इस्तेमाल किया। इंडियन मीडिया अपने नेपाल से रिलेटेड प्रोग्राम में नेपाल को इस तरह से पेश करती है जैसे नेपाल कोई अपने समकक्ष देश ना होकर कोई उपेक्षित और पिछड़ा हुआ राज्य हो। 2015 के भूकंप में भारतीय मीडिया ने जो वहां संवेदनहीनता दिखाई, उससे नेपाल के लोगों के मन में भारतीय मीडिया के साथ-साथ भारत के लोगों के लिए भी घृणा उत्पन्न हुई और हमने भूकंप से पीड़ित नेपाल के लिए जो भी किया था वो सब मिट्टी में मिल गया।
बीबीसी के अनुसार ऐसी कई कहानियाँ हैं कि कैसे भारतीय मीडिया, मुख्य रूप से समाचार चैनलों ने भूकंप को कवर किया। एक रिपोर्टर ने एक घायल जीवित बचे व्यक्ति को पकड़ लिया और खून रोकने के लिए उस पर कोई कपड़ा डालने के बजाय उसे कैमरे के सामने घुमाया। एक अन्य ने उस महिला से पूछा, जिसका इकलौता बेटा मलबे में दब गया था, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
और नेपाल की मीडिया में go back Indian media trend करने लगा।
Injured, and these are just the official figures, the official uh, figures from the.
ये कुछ मुद्दे हैं जो नेपाल की इंडिया से दूरी की मुख्य वजह हैं, जिसमें ब्लॉकेड और बॉर्डर डिस्प्यूट तो हैं ही, लेकिन खुद को सुपीरियर साबित करना और दूसरे को इन्फीरियर समझना, ये बिहेवियर दोनों को बदलने की ज़रूरत है। सीधी सी बात है, वो हमसे बहुत पहले से सॉवरन कंट्री हैं। ऐसे में देश छोटा या बड़ा कुछ नहीं होता, पर एक दूसरे के देश को जब हम सम्मान देंगे तभी हम सम्मान पाएंगे। इंडिया और नेपाल का रिलेशनशिप ऐसा है जो कल्चर, हिस्ट्री और शेयर्ड वैल्यू से बना है। सदियों से हम एक दूसरे के साथ रहे हैं, बॉर्डर शेयर किया है, साथ रहेंगे तो कुछ ना कुछ ऊंच नीच तो चलता है, पर इन पॉलिटिशियन और मीडिया ने दोनों देशों के बीच की दूरियां बहुत बढ़ाई हैं। जरूरत है अब हमें कोऑपरेट करके, साथ बैठ के बात करके वापस से सब ठीक करने की, ना कि एक दूसरे को नीचा दिखाने की। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको मेरे वीडियो से कुछ नया जानने को मिला हो तो please subscribe my channel and like this video, because यार एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है यार।